राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सब कैसे हैं? I hope आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आपका मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। और आप देख सकते हैं आज हम बनाएँगे पनीर और पत्ते वाली कुछ सब्जियों का स्टफ पराठा। और ये पराठा खाने में बड़ा ही टेस्टी लगता है। इसको हम खाएँगे दही और चटनी के साथ में। और चलिए बनाते हैं हम अपना पराठा। ये मैंने कुछ हरा धनिया, मेथी और लहसुन की पत्तियाँ और कुछ हरे प्याज हैं। इनको मैंने स्प्रिंग अनियन, इनको मैंने धुल लिया है अच्छे से और अब इनको मैं फाइनली चॉप कर लूँगी। ये कुछ हरा धनिया ले लिया था मैंने और इनको देखिए मैंने बारीक चॉप कर लिया है, फाइनली चॉप कर लिया। और अब हम अपना आटा तैयार करते हैं। ये मैंने कसूरी मेथी ले ली है, इसको थोड़ा सा क्रश करके मैंने आटे में डाल दिया है, नमक डाल लिया है टेस्ट अकॉर्डिंग। और ये चार लोगों के लिए पराठे के लिए मैंने दो बड़ी कटोरे आटे की ले ली है, लमसम तीन सौ ग्राम, साढ़े तीन सौ ग्राम आटा। और ये मैंने कुछ अजवाइन क्रश करके डाल दी है। और ये थोड़ी सी मैं दही डालूँगी, इससे क्या हमारे पराठे बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे और खाने में भी अलग ही टेस्ट आएगा। ये मैंने दही डाल ली है। अब हम एक आटे का अच्छा सा डो तैयार करेंगे। और ये दही की पतीली में मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसको भी अच्छे से मिक्स करके डाल लिया है, ताकि हमारा कुछ भी वेस्ट ना जाए। और अब मैं एक अच्छा सा, ना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है डो को, यानी ज़्यादा ढीला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल रोटी जैसा एक डो बना लेंगे हम। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने आटा तैयार कर लिया है। और ये देखिए हमारा आटा एकदम से तैयार है। और इसको रख दूँगी मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के। तब तक हम अपने पराठे की स्टफिंग तैयार करते हैं। ये मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ले ली है, ढाई सौ ग्राम पनीर ले लिया है मैंने। और ये मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट ले लिया है। और पराठे के लिए जो मैंने पनीर लिया है इसको मैं हाथ से ही क्रश कर लूँगी और एकदम फाइन मिक्स करना है इसको, बिल्कुल तोड़ लेना है। इससे क्या है कि हमारे पराठे एकदम से अच्छे बनेंगे, स्टफिंग अच्छी होगी। और इसी में मैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी, एक चम्मच धनिया पाउडर, और ये मैंने टेस्ट अकॉर्डिंग काला नमक डाल दिया है। और ये थोड़ा सा आधा चम्मच मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया। तीन से चार पिंच हींग की, जो कि हर पराठे में डालती हूँ मैं। और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है, ताकि इक्वली मिक्स हो जाए। और ये अब मैंने जो सब्ज़ियाँ काट के रखी थी, लहसुन की पत्तियाँ, मेथी और प्याज की पत्तियाँ थी जो, हरे प्याज की पत्तियाँ, उनको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये बनेगा हमारा हेल्दी सा पराठा। पनीर भी है, प्याज भी है और सब मिक्स करके। और अब हम अपने पराठे बनाने शुरू कर देते हैं। पहली रोटी ये मैं गाय की बना देती हूँ, जो कि हमेशा बनती है मेरे घर में। पहली रोटी गाय की होती है।